बेटे चलो आ जाओ, देखते हैं कि दही जमी है कि नहीं जमी है। जल्दी से आओ। आ जाओ, स्विच को बंद करते हैं। और ये इसको कवर को हटा के देखते हैं।
मम्मी जमी होगी या नहीं जमी होगी? चलो देखते हैं। अरे वाह मम्मी, ये तो पूरी अच्छी तरीके से जम गई।
हाँ। हाँ, चलो इसका कवर ढक के इसको मशीन से अलग हटाकर फिर देखते हैं।
वाह मम्मी, ये तो बहुत टेस्टी।
एक स्पून एक स्पून पकड़ाना बेटे ज़रा।
लो मम्मी, ये तो बहुत अच्छी लग रही है। मैं तो कल रात रात में इसको चटर पटर खा जाऊंगी।
<laughs> हाँ, ये तो बहुत वाकई में बहुत अच्छी जमी है। तो चलिए कैसे जमाई मैंने, चलिए आपके साथ शेयर करती हूँ कि इस दही को मैंने कैसे जमाया। ये हमारे पास एक बाउल है, इसमें मैंने क्या किया है, थोड़ा-सा जामन ले लिया है, 2 चम्मच के करीब जामन है। देखिए मैं बहुत मैंने काफ़ी दिन जमाने के बाद मैं ये रिव्यू दे रही हूँ आपको, तो इसीलिए जामन बहुत ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है, 1 से 2 चम्मच अगर आप जामन लेंगे तो it's enough for that. और अब इसके बाद मैंने क्या किया है, दूध डाला है, रूम टेम्परेचर पे दूध होगा वही डाल दीजिएगा, इसको ज़्यादा गर्म करने की ज़रूरत नहीं है। 2 ग्लास के करीब दूध लिया है और फिर उसके बाद मैंने इसको मिक्स कर लिया है।
मम्मी,
अब इसके बाद क्या करेंगे, चलिए बेटे आप बताइए इसके बाद हम क्या करेंगे?
हमको इसको स्टर करना है, गोल घुमाना है, है ना?
हाँ, हाँ।
उसके बाद हमको थोड़ी देर में उसको निकालना है।
हम्म। हम्म, आप इसको स्पी-, स्पून से भी कर सकते थे या आप इसको इसकी सहायता से भी कर सकते थे। अब हम क्या करेंगे बेटे बताइए?
अब हम
मशीन को डिब्बे में से निकालेंगे।
निकालेंगे।
देखिए मेरी बेटी मेरी हेल्प कर रही है दही जमाने में, क्योंकि ये बच्चों का खेल है दही जमाना अब, और मैं इस मशीन को लेके बहुत खुश हूँ। अब बेटे बताइए अब क्या करेंगे?
अब हम इसको खोलेंगे, फिर उसका तार हम उसमें लगाएंगे। उसके बाद हमको वो डालना है उसमें जो हमने बनाई थी, उसके अंदर ढक्कन ढक के और डालना है उसमें।
हम्म। हाँ।
उसके बाद खोल के दिखाना है तुमको, फिर बंद करना है, ठीक है?
हाँ। हाँ, हाँ, बिल्कुल ठीक।
उसके बाद ढक्कन ढकना है, उसके बाद थोड़ा इंतजार करना है।
हाँ। और कनेक्शन तो हम भूल ही गए, अब कनेक्शन भी तो लगाना है। और फिर हमने इसको ऑन कर दिया और ये हमको 5 टू 6 आवर्स के लिए रखनी है। देखिए रात में मैं क्या करती हूँ, जब सारा काम फिनिश हो जाता है तो मैं इसको कनेक्ट करके रख देती हूँ और जब सुबह उठती हूँ तो मैं इसको स्विच ऑफ करके सबसे पहला काम दही निकालने का ही करती हूँ। अगर मुझे टिफ़िन में बच्चों को देनी होती है तो भी मैं यही वाली दही दे देती हूँ, क्योंकि ये नुकसान भी नहीं देती है, क्योंकि घर की दही बन जमी हुई दही है और बहुत टेस्टी भी रहती है, मीठी रहती है, खट्टी नहीं रहती। और बेटे बताइए अब हम क्या करेंगे?
अब हम इसको निकालेंगे बंद करके, फिर हम इसको अलग हटाएंगे।
हम्म।
हाँ, अब देखो कितनी अच्छी लग रही है, है ना? तुम भी ट्राई करना इस रेसिपी को एक बार।
हम्म। हाँ, और फिर उसके बाद देखिए हमारी दही कितनी अच्छी जमी है, इतनी तो मार्केट में भी नहीं अच्छी जमती, इतनी द-, इतनी अच्छी जमी है, बिल्कुल एकदम चक्का सी दही है।
हाँ,
बोलो।
अगर आपको ये मीठी मीठी दही अच्छी लगी है तो एक लाइक करना और सब्सक्राइब करना। Good bye, tata.
Abhivandana10, channel name is Abhivandana 10।
Abhivandana10।
Bye.